Hello everyone, welcome back on another mathematics puzzle video. चलिए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, 7 मल्टीप्लाई 2 जिसका सम आपका इक्वल दिया गया है 18 के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट 5 मल्टीप्लाई 3 जिसका सम आपका इक्वल दिया गया है 24 के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट 3 मल्टीप्लाई 5 जिसका सम आपका इक्वल दिया गया है 40 के इक्वल दिया गया है। और आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, 9 मल्टीप्लाई 4 किस चीज के इक्वल होगा, ये आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में फाइंड करना है। चलिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, 7 मल्टीप्लाई 2 जिसका सम आपका इक्वल होता है 14 के इक्वल होता है और आपको यहाँ पे इक्वल दिया गया है 18 के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट 5 मल्टीप्लाई 3 जिसका सम आपका इक्वल होगा 15 के इक्वल होगा और आपको यहाँ पे इक्वल दिया गया है 24 के इक्वल दिया गया है। नेक्स्ट 3 मल्टीप्लाई 5 जिसका सम आपका अगेन इक्वल होगा 15 के इक्वल होगा और आपको यहाँ पे इक्वल दिया गया है 40 के इक्वल दिया गया है। और लास्ट में आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, 9 मल्टीप्लाई 4 जिसका सम आपका इक्वल होगा 36 के इक्वल होगा और आपको यहीं पे बताना है कि क्वेश्चन मार्क्स की जगह यहाँ पे आपका कौन सा नंबर आएगा। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में सिंपली आपके पास क्या फॉर्मूला बनेगा। सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको प्लस करना है x plus Y करना है और उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है सेकंड नंबर से उसे मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे जो x की वैल्यूज रहेगी वो रहेगी फर्स्ट नंबर्स एंड जो y की वैल्यू रहेगी वो रहेगी आपके यहाँ पे सेकंड नंबर्स रहेगी। चलिए इन सभी वैल्यूज को हम यहाँ पे फॉर्मूले में पुट कर लेते हैं। सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको सम लेना है x plus Y का सम लेना है। यहाँ पे जो x की वैल्यू रहेगी वो रहेगी आपका 7 और जो y की वैल्यू रहेगी वो रहेगी आपके यहाँ पे 2 रहेगी, यानी कि आपको सम लेना है 7 प्लस 2 का सम लेना है जिसका सम आपका इक्वल होगा 9 के इक्वल होगा और 9 मल्टीप्लाई करना आपको सेकंड नंबर, यहाँ पे जो आपका सेकंड नंबर रहेगा वो रहेगा 2 रहेगा, यानी कि आपको मल्टीप्लाई करना है 9 मल्टीप्लाई 2 करना है जिसका सम आपका इक्वल होगा 18 के इक्वल होगा और 18 आपको अपने स्क्रीन पे भी दिख रहा है। इसी तरह नेक्स्ट में भी आपका सेम फॉर्मूला यूज होगा, यानी कि सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको सम लेना है x plus Y का सम लेना है। यहाँ पे जो आपके पास x की वैल्यू रहेगी वो रहेगी 5 और जो y की वैल्यू रहेगी वो रहेगी आपके पास यहाँ पे 3 रहेगी, यानी कि आपको सम लेना है 5 प्लस 3 का सम लेना है जिसका सम आपका इक्वल होगा 8 के इक्वल होगा और 8 मल्टीप्लाई करना आपको सेकंड नंबर से, यहाँ पे जो आपका सेकंड नंबर रहेगा वो रहेगा आपके पास यहाँ पे 3 रहेगा, यानी कि आपको मल्टीप्लाई करना है 8 मल्टीप्लाई 3 करना है, जिसका सम आपका इक्वल होगा 24 के इक्वल होगा और 24 आपको अपनी स्क्रीन पे भी दिख रहा है। इसी तरह नेक्स्ट में भी आपका सेम फॉर्मूला यूज होगा, यानी कि सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको सम लेना है, x plus Y का सम लेना है। यहाँ पे जो आपके पास x की वैल्यू रहेगी वो रहेगी 3 और जो y की वैल्यू रहेगी वो रहेगी आपके पास यहाँ पे 5 रहेगी, यानी कि आपको सम लेना है 3 प्लस 5 का सम लेना है, जिसका सम आपका इक्वल होगा 8 के इक्वल होगा और 8 मल्टीप्लाई करना आपको सेकंड नंबर, यहाँ पे जो आपका सेकंड नंबर रहेगा वो रहेगा आपके पास यहाँ पे 5 रहेगा, यानी कि आपको मल्टीप्लाई करना है 8 मल्टीप्लाई 5 करना है, जिसका सम आपका इक्वल होता है 40 के इक्वल होता है और 40 आपको अपनी स्क्रीन पे भी दिख रहा है। इसी तरह सेम फॉर्मूला का यूज करके आप क्वेश्चन मार्क्स की वैल्यू को भी फाइंड कर सकते हैं। सबसे पहले स्टेप में आपको क्या करना है, आपको सम लेना है, x plus Y का सम लेना है। यहाँ पे जो आपके पास x की वैल्यू रहेगी वो रहेगी 9 और जो y की वैल्यू रहेगी वो रहेगी आपके पास यहाँ पे 4 रहेगी, यानी कि आपको सम लेना है 9 प्लस 4 का सम लेना है, जिसका सम आपका इक्वल होगा 13 के इक्वल होगा। वो 13 मल्टीप्लाई करना आपको सेकंड नंबर से, यहाँ पे जो आपका सेकंड नंबर रहेगा वो रहेगा आपके पास यहाँ पे 4 रहेगा, यानी कि आपको मल्टीप्लाई करना है 13 मल्टीप्लाई 4 करना है, जिसका सम आपका इक्वल होगा 52 के इक्वल होगा। यानी कि जहां पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहे हैं वहां पे आपके पास क्या आएगा, 52 आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप अपना आंसर हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। I hope this video find informative. Thank you for watching it.